जय माता दी फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? और धनतेरस की पूजा कैसे करें उसकी बहुत ही सरल विधि आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो इसके लिए हमें बहुत सारी सामग्री की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो नॉर्मल पूजा में हम जो भी सामग्री से पूजा करते हैं वही सारी सामग्री इस पूजा में भी हमें चाहिए होगी। तो फ्रेंड्स, जिस स्थान पे हम पूजा करेंगे सबसे पहले तो उस स्थान को हम हल्दी से लीप लेंगे। उसके बाद वहाँ पे हम एक पाटा या चौकी रख लेंगे, उसके ऊपर हम लाल रंग का कपड़ा बिछा लेंगे। अब सबसे पहले तो हम एक दीप प्रज्वलित करेंगे। तो जिस स्थान पे हम दीप प्रज्वलित करेंगे वहाँ पर आप चाहे तो अष्टदल कमल बना लें या चावल का आसन दे के उसके बाद इस पे हम दीप प्रज्वलित करेंगे। तो दीप का मुख हमारी ओर होनी चाहिए। और धनतेरस पर धन्वंतरी जी की पूजा होती है जो कि आयुर्वेद की देवता हैं, और कुबेर जी की भी पूजा की जाती है जो कि धन के देवता हैं। तो सबसे पहले हम गणेश जी और गौरी जी की पूजा करेंगे, उसके बाद ही हम धन्वंतरी जी और कुबेर जी की पूजा करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो हम जल से इनको स्नान कराएंगे, उसके बाद हम चरणामृत से भी इनको स्नान कराएंगे और उसके बाद हम फिर से इनको जल से स्नान कराएंगे। तो जैसे हम किसी मेहमान को अपने घर बुलाते हैं तो सबसे पहले हम उनका हाथ पैर धुलाते हैं और फिर उनको हम जल पिलाते हैं और उसके बाद हम उनको स्नान कराते हैं। तो उसी तरीके से हम इनको भी हाथ पैर धुलाएंगे और उसके बाद जो है इनको हम जल पिलाएंगे और उसके बाद हम इनको स्नान कराएंगे। उसके बाद इनको हम वस्त्र धारण कराएंगे। तो अगर आप लोग फ़ोटो की पूजा करेंगे तो फिर आप मौली से भी उनको वस्त्र अर्पित कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मेरे पास मूर्ति है तो इसलिए मैं इनको वस्त्र धारण करा दी हूँ। अब इनको हम जहाँ पर भी स्थापित करेंगे वहाँ हम सबसे पहले चावल से इनको आसन दे देंगे। तो हम यहाँ पर देखिए गणेश जी और गौरी माँ दोनों के लिए यहाँ पर आसन चावल का दे दिए हैं। उसके बाद इन दोनों को हम यहाँ पे स्थापित कर देंगे। अब जल छिड़क कर इस जगह को हम शुद्ध कर लेंगे और हम गणेश जी को लगाएंगे रोड़ी के टीके, उसके बाद हल्दी, फिर हम इनको अच्छा चढ़ाएंगे। गौरी माता को हम सिंदूर लगाएंगे, अच्छा चढ़ाएंगे और गणेश जी को हम माला पहना देंगे। तो आप मौली के भी माला बनाकर पहना सकते हैं या आप फूलों के भी माला बनाकर पहना सकते हैं। और फिर इनको हम फूल चढ़ाएंगे। उसके बाद हम दिए की भी पूजा करेंगे। तो दिया को भी हम जो है ना वो रोड़ी के टीके लगाएंगे, अच्छा चढ़ाएंगे और हम फिर फूल चढ़ाएंगे।
और उसके बाद हम गणेश जी को एक जनेऊ अर्पित करेंगे और फिर हम फल भी अर्पित करेंगे। तो आप फल कोई सा भी सीजनली फल यहाँ पे चढ़ा सकते हैं। तो गणेश जी की पूजा करने के बाद अब हम कुबेर जी और धनवंतरी देवी जी की पूजा करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास कुबेर जी की मूर्ति है। अगर आप लोगों को कुबेर जी की मूर्ति नहीं मिलती है तो फिर आप फ़ोटो भी रख के पूजा कर सकते हैं। और धनवंतरी जी की अगर आपको फ़ोटो मिल जाती है तो ठीक है, नहीं तो फिर देखिए इस तरह से भी आप उनको पूजा कर सकते हैं। एक सुपारी में आप कलावा इस तरह से लपेट के और फिर आप धनवंतरी का रूप दे के और इनको पूजा कर सकते हैं। तो इनको भी हमें उसी तरीके से स्नान करानी है और आप मन में भाव रखिए कि हम इनको स्नान करा रहे हैं, हम इनको जल पिला रहे हैं। तो मन की भाव की ही पूजा होती है, हमें बस मन में भाव रख के सब कुछ करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए इनको भी हम जल से स्नान करा दिए, चना अमृत से स्नान करा दिए हैं। और धनतेरस के दिन धनवंतरी माता को चना अमृत से स्नान कराने से वो बहुत जल्दी आप पे प्रसन्न होती हैं और वो आपको खूब सारा आशीर्वाद देती हैं। धनवंतरी आयुर्वेद के देवता हैं, तो इसलिए आपके घर में कभी दवाइयों पे ज़्यादा खर्च नहीं होता है और आपके यहाँ जल्दी कोई बीमार नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिए इनको भी हम स्नान करा के और फिर इनको हम चावल से आसन दे के इनको हम स्थापित किए हैं। और इसके बाद हम कुबेर देवता और धनवंतरी देवी दोनों को हम मौली का वस्त्र धारण कराएंगे। और उसके बाद इनको भी हम रोड़ी के टीके लगाएंगे, अच्छा चढ़ाएंगे, फूल चढ़ाएंगे। और इनको भोग लगाने के लिए आप धनतेरस के दिन कुछ मीठा ज़रूर बना लें। आप चाहे तो दूध का खीरी बना लें या आप मिठाई बना पाए तो मिठाई बना लें, जलेबियाँ बना लें, लेकिन जो भी हो, लेकिन आप घर में कुछ भी इनको भोग लगाने के लिए बना लें। तो यहाँ पर देखिए मैं इनको फल से भोग लगाई हूँ। उसके बाद यहाँ पर ये देखिए मैं इनको लड्डू से भी भोग लगा रही हूँ। और धनतेरस के दिन हम कुछ नया खरीदते हैं तो उसकी पूजा भी हम करते हैं। तो जो भी आप सामान खरीद के लाए हो वो यहाँ पे रख के उसकी भी आप पूजा कर ले। तो धनतेरस के दिन जो है आप मतलब पीतल और लोहा छोड़ के कुछ भी खरीद सकते हैं, कपड़े, ज्वेलरी या कोई भी सामान आप खरीद सकते हैं, बस लोहे का सामान उस दिन नहीं खरीदा जाता है। और धनवंतरी देवी को आप थोड़ी सी धनिया ज़रूर से अर्पित कर दे, भले ही वो पचास ग्राम की क्यों ना हो, लेकिन आप उनको ज़रूर से अर्पित करें। और पूजा में मोरपंख रखना आती ही शुभ माना गया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए मैं आरती की थाल तैयार कर रही हूँ। तो आरती की थाल में जो है वो स्वास्तिक बना लेंगे। और कुछ लोगों के यहाँ धनतेरस के दिन आटे के तेरह दिए जलाए जाते हैं। अगर आप लोगों के यहाँ ये नियम होगी तो आप लोग ज़रूर से जलाइएगा, लेकिन हम लोग के यहाँ ऐसा नियम नहीं है तो इसलिए मैं नहीं जला रही हूँ। तो यहाँ पर जो है वो हम अब इनकी आरती कर लेंगे और इसी तरीके से बहुत ही सरल रूप से ही इनकी पूजा की जाती है। वैसे पूजा में तो आप जितना भी जो भी ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे पूजा उतनी ही बड़ी हो जाएगी।
तो मतलब आप इस तरीके से भी आसान तरीके से भी पूजा कर सकते हैं। भगवान हमेशा समान नहीं बल्कि आपके मन की सच्चे भाव को देखते हैं और आपके सच्चे मन में भाव हो तो भगवान बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। तो इसी तरीके से आप सरल विधि से कुबेर देवता की पूजा करेंगे, धन्वंतरी देवी की पूजा करेंगे और आपकी सारी मनोकामना जो है पूर्ण होगी। तो इसी के साथ अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें। और दीपावली खुशियों का त्यौहार होता है तो आप लोगों को हैप्पी दीपावली। और आप लोग भी मुझे कमेंट बॉक्स में हैप्पी दीपावली बोल के मेरे साथ खुशियाँ बांट सकते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे हम।